Kanya Rashi वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आज शाम के चार बजकर तीस मिनट के उपरांत आपका जीवन में यह घटना हर हाल में होकर रहेगा। मैं आप सभी से दोनों हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि इस वीडियो को आज शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखना, क्योंकि दोस्तों ऐसा समय आपको आज तक देखने को नहीं मिला होगा जो समय आज शाम से आप सभी को मिलने वाला है। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आज शाम के चार बजकर तीस मिनट के बाद आप सभी के जीवन में जो होने वाला है, सच्चाई सुनने की हिम्मत हो तभी देखना, क्योंकि सच्चाई सुनकर आपकी होश ना उड़ जाए तो फिर कहना। जी हां दोस्तों, आप सभी की जानकारी के लिए बता देना कि आखिर जिसका डर था वही हुआ। अब दुश्मन कुछ ऐसा ही खाने वाला है दोस्तों। अब दुश्मन की बोलती बंद होने वाली है। कुछ ऐसी बड़ी सुंदर और भाग्यशाली योग का निर्माण आप सभी के कुंडली में हो चुका है। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें, आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यदि आज की इस वीडियो को आप नहीं देखोगे तो कल से जीवन भर पछताना पड़ेगा, क्योंकि यह वीडियो कोई मामूली वीडियो नहीं है। जो बात इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं, इसे अगर सिर्फ आप एक बार सुन लेंगे तो आप सभी का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। और यदि जीवन ना बदले तो फिर कहना पूरी पचास लाख का जुर्माना हम देने के लिए तैयार हैं। लेकिन दोस्तों, इसके लिए हमारा इतना शर्त है कि वीडियो को आप अंत तक देखिएगा और ध्यान से देखिएगा। जी हां दोस्तों, आज शाम के चार बजकर तीस मिनट के बाद आप सुबह के, के जीवन की एक नई शुरुआत होने वाली है। अब आप अपने जीवन में जो देखने वाले हैं, ऐसा चीज अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। जी हां दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। जी हां दोस्तों, अगर इस ज्योतिष कार्यक्रम को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देख लेते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं आपकी जिंदगी बदल जाएगी। आपको बता दें, आप अपने जीवन में यह तीन गलतियां कर रहे हैं जिस वजह से सभी देवी देवता आपसे नाराज हैं, जिस वजह से सभी देवी देवता आपसे क्रोधित हैं, और यही कारण है कि आप जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं।
यही कारण है कि आप जीवन में सफलता हासिल नहीं कर पा रहे हैं। यही कारण है कि आपको कामयाबी नहीं मिल पा रहा है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, अगर इस गलती को आप सुधार लेते हैं तो आपका किस्मत चमक उठेगा। एक झटके में आपका किस्मत बदल जाएगा। छठे स्थान से सातवें स्थान पर आपका किस्मत का जलवा देखने को मिलेगा। आपका जलवा सारा दुनिया देखेगा। ऐसा बड़ा भयंकर बदलाव आपके जीवन में आपको बता दें, चाहे कुछ भी हो जाए, परंतु आज इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा आखिरी तक देख लेना। अगर अपना किस्मत बदलना चाहते हो, अगर अपना किस्मत चमकाना चाहते हो, तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखना ही पड़ेगा। तभी जो है आपका किस्मत में बदलाव देखने को मिलेगा, तभी जो है आपका जीवन में परिवर्तन होगा। आपको बता दें, आज इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से जो भविष्यवाणी हम करने वाले हैं, ऐसा भविष्यवाणी आपके लिए आज तक कोई नहीं किया है। इसलिए आप अपना जीवन गरीब में व्यतीत कर रहे हैं। अगर ऐसा भविष्यवाणी इससे पहले कोई आपके लिए किया रहता तो आज आप गरीबों में जीवन व्यतीत नहीं करते। आज आप करोड़ों का मालिक रहते, करोड़ों में आज आप खेलते। आपके पास हर वह चीज होता जिसके लिए आप कई सालों से मेहनत कर रहे हैं, जिसके लिए आप कई सालों से सपना देखते आ रहे हैं। वह सभी चीजें आपके पास होता, लेकिन आपके पास कुछ भी नहीं है, क्योंकि आपको अभी तक सही मार्गदर्शन नहीं मिल पाया है, जिस वजह से आप एकदम खाली हाथ रह गए हैं। लेकिन अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब आपका किस्मत चमकने वाला है, क्योंकि आज इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से हम आपका मार्गदर्शन करेंगे। उसके बाद आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा और आप एक झटके में करोड़पति बन जाएंगे। आपके पास हर वह चीज होगा जिसके लिए आप सालों से मेहनत कर रहे थे। गाड़ी, बंगला, धन दौलत, रुपया, पैसा, सब कुछ आपके के कदमों में होगा। ऐसा बड़ा चमत्कार आपके जीवन में होने वाला है। अब आपकी जिंदगी पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। अब आपका जीवन पहले से हजार गुना तेज चमकने वाला है। इस बात का गांठ बांध लो। लेकिन यह तीन गलतियां आज से ही करना बंद करना होगा, तभी जो है आपका जीवन में बदलाव देखने को मिलेगा। तो आखिर वह कौन सी तीन गलतियां हैं जो आप अपने जीवन में कर रहे हैं? वह कौन सी गलतियां हैं जिस वजह से आपके जीवन में दरिद्रता छाई हुई है? इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक जरूर कर दें, और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इसी के साथ मां दुर्गा की जो भी सच्चे भक्त इस ज्योतिष कार्यक्रम को देख रहे हैं, वे सभी लोग नीचे कमेंट बॉक्स में जय मां दुर्गा, जय मां काली, जय मां भवानी अवश्य लिखें। माता दुर्गा की कृपा से आपका जीवन का सारा दुख दर्द समाप्त हो जाएगा।
आपको बता दें, माता दुर्गा की कृपा दृष्टि से आपको यह एक चीज मिलाने वाला है। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, यह एक चीज आपको मिलकर रहेगा। इस चीज से आपका किस्मत पूरी तरह से बदल जाएगा, क्योंकि यह एक चीज हीरे मोती से भी कीमती है। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, यह एक चीज इतना कीमती है कि आपका पूरा जीवन बदल सकता है। इस चीज से आप एक झटके में करोड़पति बन जाएंगे। लेकिन इस चीज के बारे में किसी और को पता नहीं चलना चाहिए। इस चीज के बारे में किसी और व्यक्ति को कानों कानों खबर नहीं होना चाहिए। इस बात का ध्यान रखना। तो चलिए बात करते हैं, आखिर वह कौन सी चीज है जो आपको आज मिलने वाला है और आपका किस्मत पूरी तरह से बदल जाएगा। लेकिन सबसे पहले यह जानते हैं कि आपको यह तीन गलतियां आज से आपको नहीं करना है। नंबर एक, किसी भी व्यक्ति पर आंख बंद कर विश्वास मत करना, क्योंकि अक्सर वही लोग आपको धोखा देता है। जिस व्यक्ति पर आप आंख मूंद कर विश्वास करते हैं, जिस व्यक्ति पर आप बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं, वही आपके भरोसे को तोड़ता है और आपको धोखा देता है। इसलिए किसी भी व्यक्ति पर आंख मूंद कर विश्वास मत करना। नंबर दो, आप देवी देवताओं पर विश्वास तो बहुत करते हैं, लेकिन आप जब भी देवी देवताओं कोई विश मांगते हैं, जब भी आप देवी देवताओं से कोई वरदान मांगते हैं, तो आप हमेशा यही सोचते रहते हैं कि यह चीज हमको मिलेगा या नहीं। तो आपको बता दें, ऐसा गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। जब आप किसी देवी देवताओं से किसी भी प्रकार का कोई वरदान मांगते हैं और आप अपने मन में यह सोचने लगते हैं कि, कि यह चीज देवी मां की आशीर्वाद से हमको मिलेगा या नहीं, तो इससे यह होता है कि आप देवी मां के पर विश्वास नहीं कर पा रहे हैं, देव मां की शक्ति का आप अपमान कर रहे हैं। इससे देवी मां आपसे क्रोधित हो जाती है और जो चीज आप देवी मां से मांगे रहते हैं वह चीज आपको नहीं मिलता है। तो ऐसा गलती आपको कभी भी नहीं करना है। अगर आप किसी देवी देवता से कोई वरदान मांगते हैं तो उसके ऊपर आपको पूरा विश्वास करना है। आपको कभी ऐसा नहीं सोचा है, आपको कभी ऐसा मन में ख्याल नहीं लाना है कि यह चीज आपको मिलेगा या नहीं। जो चीज आप देवी मां से मांग रहे हैं वह चीज आपको प्राप्त होगा या नहीं, इसके बारे में आपको कभी नहीं सोचना है। फिर देखना, चमत्कार आपका जीवन रातों रात बदल जाएगा। नंबर तीन, किसी भी व्यक्ति से बातचीत करते समय अपनी वाणी में संयम रखें। कभी किसी से गलत व्यवहार ना करें। कभी भी अपनी वाणी से गलत शब्द ना निकालें। कभी भी आपको किसी बात पर तुरंत गुस्सा नहीं होना है और कोई भी कदम उठाने से पहले एक सौ बार उसके ऊपर अच्छे से विचार करें कि जो कदम हम उठाने जा रहे हैं वह कदम हमारे लिए कितना सही है और कितना गलत हो सकता है। इसके बारे में जरूर सोच विचार करें।
फिर देखना आपका जीवन में जो परिवर्तन होगा उसे देखकर दुनिया वाले हैरान हो जाएंगे, दुनिया वाले देखते रह जाएंगे और आप अपने मोहल्ले का सबसे अमीर इंसान बन जाएंगे। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। कल कलयुग में सतयुग की खुशखबरी आपको मिलने वाला है, इसलिए वो बोल और नगाड़ा दोनों बजवाना पड़ेगा। साथ में पूरे गांव मोहल्ले में मिठाई बंटवा पड़ेगा, क्योंकि आज जो खुशखबरी आपको मिलने वाला है, इस खुशखबरी के लिए हजारों सालों से लोग इंतजार कर रहे हैं। हजारों सालों से साधु संत ऐसी खुशखबरी प्राप्त करने के लिए तपस्या कर रहे हैं, लेकिन ऐसी खुशखबरी आज तक किसी भी व्यक्ति को नहीं मिला है जो खुशखबरी आज आपको मिलने वाला है। दो आपको बता दें, सतयुग में जैसे लोग बहुत शक्तिशाली होते, लोग जो चाहते थे सतयुग में वह सभी चीजें एक झटके में अपने पास ले आते थे, वैसा ही अब आपके जीवन में होने वाला है। आपके अंदर एक ऐसी शक्ति प्रवेश करने वाला है, आपके अंदर एक ऐसी देवी प्रवेश करेगी कि आप बहुत शक्तिशाली बन जाएंगे और आप जो चीज प्राप्त करना चाहेंगे वह चीज आप एक झटके में प्राप्त कर लेंगे। आपके पास हर वह चीज हो जो आप प्राप्त करना चाहेंगे। इस शक्ति का उपयोग करके आप अपना गांव मोहल्ले का भी किस्मत बदल सकते हैं और आप अपने मोहल्ले का राजा बन सकते हैं। जी हां, ऐसा शक्ति अब आपको मिलने वाला है। आप बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत किस्मत वाले हैं जो यह शक्ति आपके अंदर प्रवेश करने वाली है। आखिर यह देवी शक्ति आपके अंदर क्यों प्रवेश करना चाहती है? आखिर यह देवी शक्ति आपको क्यों करोड़पति बनना चाहता है? आखिर यह देवी शक्ति आप आपसे क्या चाहती है जो यह देवी शक्ति आपके अंदर प्रवेश कर रही है? इसके बारे में संपूर्ण जानकारी ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें। साथ ही नीचे कमेंट बॉक्स में बिना संकोच किए सच्चे श्रद्धा भाव से जय मां लक्ष्मी, जय मां भद्रकाली जरूर लिखें। आपको बता दें, यह देवी शक्ति आपके अंदर इसलिए प्रवेश कर रही है क्योंकि आप पिछले जो जन्म में बहुत अच्छा कार्य किए थे। आप पिछले जन्म में बहुत ज्यादा लोगों का मदद किए थे। पिछले जन्म में आप बहुत ज्यादा गौ माता का सेव किए थे, इसलिए यह देवी शक्ति आपके अंदर प्रवेश करना चाहती है और आपके हाथों लोगों का सेवा करवाना चाहती है। यह देवी शक्ति आपके अंदर प्रवेश करेगी, उसके बाद आपके पास किसी भी चीज की कमी नहीं होगा। इस देवी शक्ति की कृपा से आपके पास धन दौलत, गाड़ी, बंगला, हीरा मोती, सोना चांदी सब कुछ होगा। लेकिन आपको निस्वार्थ भाव से लोगों का मदद करना होगा। लोगों का आप जितना ज्यादा मदद करेंगे आपके पास उतना ही ज्यादा धन दौलत आएगा। इस बात की गारंटी है। आपको बता दें, यह देवी शक्ति कोई और नहीं, धन की देवी माता लक्ष्मी है। और यह बात तो आपको पता ही होगा, जब किसी व्यक्ति पर धन की देवी माता लक्ष्मी मेहरबान हो जाती है तो उनका जीवन पूरी तरह से बदल जाता है। और ऐसा ही कुछ अब आपके साथ होने वाला है। अब आपका भी जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। अब आपका किस्मत चमकने लगे। इसलिए हमने ज्योतिष कार्यक्रम की स्टार्टिंग में ही आपसे कहा था कि ढोल और नगाड़ा दोनों बजाकर नाचना पड़ेगा और पूरे गांव मोहल्ले में मिठाई बांटना पड़ेगा। पूरे गांव मोहल्ले के लोगों का मुंह मीठा करना होगा। इसलिए मिठाई का ऑर्डर दे दो। सिर्फ 8 से 10 घंटे के अंदर आपको यह खुशखबरी मिलने वाला है कि आप दुनिया का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति बन चुके हैं और अब आप जो चाहे एक झटके में प्राप्त कर सकते हैं। आप जिस व्यक्ति को चाह लेंगे उसे आप करोड़पति बना देंगे। इतनी बड़ी शक्ति आपके हाथ में आने वाला है। इस देवी की कृपा से आपका जीवन धन्य हो जाएगा। सब कोई आपका चमत्कार देखकर हैरान रह जाएंगे, सब कोई हक्का बक्का रह जाएगा। इतना बड़ा चमत्कार आपके जीवन में होने जा रहा है। बहुत बहुत बधाई हो, आपकी किस्मत फिर से एक बार बदलने जा रहा है। फिर से आपको सारा सुख सुविधा मिलने वाला है। फिर से आपका जीवन में एक नया परिवर्तन आने वाला है और अपने मोहल्ले का सबसे अमीर आदमी बनने वाले हैं। आपको बता दें, दुनिया में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो आपके जैसा किस्मत वाला होगा। आप बहुत किस्मत वाले हैं और यह चीज आपको अगले 8 से 10 घंटे के अंदर पता चल जाएगा। अगले 8 से 10 घंटे के अंदर इस चीज का आपको अभ्यास हो जाएगा कि आपके जैसा भाग्यशाली कोई नहीं है। इसलिए हमेशा मैं आप लोगों से ही कहता हूं कि अच्छा का कार्य करते रहिए। जो व्यक्ति अच्छा कार्य करता है उसके ऊपर देवी देवताओं का आशीर्वाद होता है, उसके ऊपर सभी देवी देवताओं का कृपा होता है और उसका एक दिन ऐसा किस्मत पलट है कि देखने वाला देखते ही रह जाता है। और ऐसा ही अब आपके साथ हो रहा है। अब आप अपने आंखों से देखेंगे आपका किस्मत एक झटके में कैसे बदलता है। यह आप अपने आंखों से खुद देख सकते हैं। यह एक गलती भूल कर भी मत करना, नहीं तो इस जन्म में आपको बहुत बड़ा नरक भोगना पड़ेगा। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। इस धरती पर ही आपको नरक भोगना पड़ेगा, क्योंकि आपके जीवन में सबसे खतरनाक दुश्मन पल रहा है। आपको बता दें, आपका सबसे बड़ा दुश्मन है इस नाम का व्यक्ति। और सबसे बड़ी बात यह है कि यह दुश्मन आपके बहुत करीब रहता है, आपके आसपास रहता है। आपको बता दें, इस नाम का दुश्मन बहुत खतरनाक होता है जनका के लिए। आपको बता दें, यही वह दुश्मन है जो आपके पूरे परिवार के ऊपर जादू ला कर रहा है। पिछले 5 सालों से आपका घर परिवार को बांध दिया है, जिस वजह से आप अपने जीवन में तरक्की नहीं कर पा रहे हैं। आपको बता दें, इस व्यक्ति के कारण आप अपना जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं और आप जिंदगी में तरक्की नहीं कर पा रहे हैं। साथ ही साथ यह भी देखने को मिल रहा है, आपका व्यापार में भी बाधा आ रहा है। आपके व्यापार भी अच्छे से नहीं चल रहा है।
आपको नौकरी में कामयाबी नहीं मिल रहा है, नौकरी में आप तरक्की नहीं कर पा रहे हैं, तो आखिर इस नाम का दुश्मन ने आपके साथ ऐसा कौन सा जादू किया है जो आपको अपने जीवन में इतना ज्यादा परेशानी हो रहा है? तो आपको बता दें, इसमें घबराने वाली कोई ऐसी बात नहीं है जिससे आपको घबराना पड़े, इसीलिए बिल्कुल मत घबराना। मुझे पता है आपको अच्छे से नींद नहीं आता होगा और आपके मन में तरह तरह का ख्याल आता होगा। आपको कभी कभी ऐसा भी लगता होगा कि घर छोड़कर कहीं दूर चले जाएं। आपको घर छोड़कर भागने का मन करता होगा, क्योंकि दोस्त तुम आप अपने जीवन से इतना ज्यादा परेशान हो चुके हैं कि अब आपका जीने का इच्छा नहीं करता है, अब आपको बिल्कुल भी जीने का मन नहीं करता है। ये बात मुझे पता है। तो आखिर इन परेशानियों से आपको कैसे छुटकारा मिलेगा, इसके लिए आपको क्या कुछ करना होगा, सब कुछ आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताने वाले हैं। इसीलिए ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। आज की ज्योतिष कार्यक्रम बहुत खास और महत्वपूर्ण है। आपको बता दें, आपके जीवन में सिर्फ और सिर्फ यह एक व्यक्ति है जो आपका जीवन बर्बाद कर रहा है। यह व्यक्ति आपके लिए तांत्रिक बन चुका है और इस व्यक्ति का सिर्फ एक ही उद्देश्य है, आपको बर्बाद करना, किस तरह से आपको इस दुनिया से हटाया जा सके और आपकी प्रॉपर्टी पर कब्जा कर सके। आपकी प्रॉपर्टी पर कब्जा करेंगे, ऐसा प्लान आपका दुश्मन ने तैयार कर लिया है। इसलिए आपको बहुत ज्यादा सावधान रहना होगा, आपको बहुत ज्यादा सतर्क रहना ना होगा, वरना आप बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। तो आखिर आपको कौन कौन सी सावधानी बरतनी होगी और कौन कौन सा विशेष बातों पर आपको ध्यान देना होगा और आपका दुश्मन का क्या नाम है, इन सभी के बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। इसीलिए ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल अकेले में देखना और अंत तक देखना। ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनंती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम का एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाएं, ताकि आपको आने वाले समय में किसी भी प्रकार की कोई परेशान ना हो। आपको बता दें, जब आप परेशान होते हैं, जब आप बहुत अधिक दुखी होते हैं, तो आपका दुश्मन खुशी से उछल पड़ता है और फिर से यह व्यक्ति आपके ऊपर जादू टोना करवाने लगता। इसीलिए आपसे हाथ जोड़कर कहता हूं, इस व्यक्ति से जितना जल्दी हो सके रिश्ता नाता तोड़ दीजिए, नहीं तो यह व्यक्ति आपको खोखला कर देगा। यह व्यक्ति आपको सात घड़ा का पानी पिला देगा। जी हां, यह व्यक्ति आपके लिए एवं आपके पूरे परिवार के लिए इतना ज्यादा खतरनाक है। ऐसा दुश्मन किसी का ना हो, बस यही मेरा ईश्वर से प्रार्थना है, ईश्वर से यही मेरा कामना है। आपको जानकर बहुत हैरानी होगा कि यह दुश्मन कोई और नहीं बल्कि बल्क आपका अपना ही है। आप इस नाम के दुश्मन को अच्छे से जानते हैं, आप इसको बहुत अच्छे से पहचानते हैं। आज आपका इस दुश्मन के बारे में हर एक सच्चाई आपको बताने वाले हैं। दुश्मन का पोल खोल कर रख दूंगा। बस आप ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। मेरे प्यारे साथियों, आपका किस्मत का सूरज निकलने वाला है। अब आपका जीवन में खुशियां दस्तक देने वाली है। अब आपकी घर की सारी परेशानियां खत्म होने वाला है, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। लेकिन इस नाम के दुश्मन से आपको सावधान रहना होगा। आपको बता दें, आपका जो दुश्मन है पिछले 5 सालों से आपके पीछे हाथ धोकर पड़ा है। यह दुश्मन आपका पिछले जन्मों से पीछा करते आ रहे हैं। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे। यह दुश्मन आपका पिछले जन्म का है। पिछले जन्म में आप इस व्यक्ति के साथ बहुत गलत कार्य की हो, जिस वजह से यह व्यक्ति हमेशा आपके पास रहता है और आपको बर्बाद करने के लिए षड्यंत्र रच रहा है। लेकिन आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि साक्षात बालाजी का आशीर्वाद आपके ऊपर बना हुआ है। कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, बशर्ते आपको आर नाम वाले व्यक्ति से बहुत ज्यादा सतर्क रहना होगा। आर नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। यह व्यक्ति दिखावा ऐसे करता है जैसे आपके लिए इसका जान भी हाजिर है, लेकिन असलियत में यह व्यक्ति आपका बहुत बड़ा शत्रु है। इसलिए बेहतर रहेगा इस व्यक्ति से दूरी बना ले, आपका किस्मत चमकने लगेगा। आज मैं आपके लिए एक बहुत बड़ी गुप्त खबर लेकर आया हूं, जो खबर आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताने वाले हैं। आपको बता दें, यह गुप्त खबर आपकी जीवन की सारी परेशानियां खत्म कर देगी। आपको बता दें, आज का भविष्यवाणी 100% सटीक है, इसलिए दिमाग शांत करके इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखना। जिंदगी में बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। अब आपको अचानक बहुत बड़ा झटका लग सकता है तथा आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुंदर हो सकता है। जी हां, ऐसा महाबदलाव आपके जीवन में होने वाला है। आपके साथ बहुत बड़ा खतरा होने वाला है। आपको बता दें, एक साथ दो बड़ी समस्याएं आपके जीवन में आने वाली हैं। एक खतरा टला नहीं है, तब तक दो बड़ा खतरा आपके घर में आ चुके हैं। आपको बता दें, आपके जीवन में लगातार समस्याएं देखने को मिल रहा है, लगातार आपके जीवन में परेशानी देखने को मिल रहा है, इसलिए सावधान रहना बहुत आवश्यक है, क्योंकि इन लोगों की वजह से आपको बहुत ज्यादा कष्ट हो रहा है। आपको बता दें, इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो गुप्त बात आपको बताने जा रहे हैं, उससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। आपका जीवन का सारा समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएंगी।
लेकिन इस समय अवधि में आपको भगवान शिव का जल अभिषेक करना होगा। इससे आपके घर की नकारात्मक शक्तियां खत्म होगी और सकारात्मक शक्तियां विचार करेगी, जिससे आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। आपको बता दें, जिस दिन का इंतजार आप कई वर्षों से कर रहे थे, जिस दिन का इंतजार आप कई सालों से कर रहे थे, वैसा समय आ चुका है। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अब चिट और पट दोनों आपका होगा। ऐसा दुर्लभ योग का निर्माण हो चुका है। किसी ने सच ही कहा है, किस्मत का लिखा कोई बदल नहीं सकता है। जो आपके किस्मत में लिखा है वह आपको मिलकर रहेगा। सिर्फ 8 से 10 घंटे के अंदर आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है और बहुत बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। एक बात कान खोलकर सुन लो, अगले 8 से 10 घंटे तक यह एक गलती मत करना, कामयाबी खुद चलकर आपके पास आएगी। जी हां, ऐसा भयंकर चमत्कार आपके जीवन में होने वाला है। अब आप दुनिया का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति बनने वाले हैं, क्योंकि खुद ब्रह्मा ने आपका किस्मत में यह दो चीज लिख दिया है। यह दो चीज अब आपको मिलकर रहेगा। ब्रह्मा ने जो आपका भाग्य में लिखा है, सुनकर आपका होश उड़ जाएगा, सुनकर आपका दिमाग 360 डिग्री घूम जाएगा। अब आपका घर पैसों से भर जाएगा। इतनी बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रहा है। मुझे पता है आपको मेरे बातों पर विश्वास नहीं हो रहा होगा, लेकिन यह बात सत्य है कि आपके जीवन में ऐसा ही बड़ा चमत्कार होने वाला है और यह सब आप अपने आंखों से देखें। चमत देखकर आप सदमे में जा सकते हैं। इसीलिए मेरा आपसे सलाह, अगले 6 से 10 घंटे तक बिल्कुल भी अकेले मत रहना। आप अपने परिवार वालों के साथ रहना। यह बातें सुनकर आपको फिल्मी लग रहा होगा, लेकिन यह हकीकत है और यह होकर रहेगा। लेकिन अगले 8 से 10 घंटे तक यह एक गलती आपको भूलकर भी नहीं करना है, जो आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें। मैं रोज रोज आप लोगों से विनती करता हूं और आपसे कहता हूं कि आप हमारे ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें, लेकिन आप लोग ज्योतिष कार्यक्रम पूरा देखते हैं परंतु ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं करते हैं, जिस वजह से मुझे बहुत बुरा लगता है। लेकिन मुझे उम्मीद है आज आप मेरी भावनाओं को समझेंगे और आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को करेंगे। रोजाना आपके लिए इतना खास और महत्वपूर्ण जानकारी जुटाने के लिए मुझे बहुत अधिक मेहनत करना होता है। उसके बाद आपके लिए इतना खास और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं और इसके लिए आपसे कुछ नहीं चाहते हैं, बस आपसे इतना ही चाहते हैं, आप हमारे इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें, आपको कलयुग की सबसे बड़ी और भयंकर खुशखबरी मिलेगी। यह मैं आपको वचन देता हूं, क्योंकि आपका कुंडली का विश्लेषण एक सौ एक सौ प्रत कर चुका हूं, जिसमें यह पता चला है कि आपका कुंडली में आपके लिए धन योग का निर्माण हो चुका है, जिससे आपको अब हजारों प्रकार की खुशखबरी या मिलने वाला है। खुशखबरी सुनकर आप चौंक जाएंगे। ऐसी खुशखबरी अब आपको मिलने वाला है। अब देखते ही देखते आपका किस्मत बहुत बलवान हो जाएगा और आपका किस्मत छठे स्थान से सातवें स्थान पर गोचर करेगा। मेरा बात मजाक समझने की भूल मत करना, क्योंकि आपका कुंडली पर अच्छे से विश्लेषण करने के बाद आपके लिए यह भविष्यवाणी तैयार किया गया है, जो कि आपके लिए सौ प्रतिशत सटीक है। कान खोलकर सुन लो, ऐसा ज्योतिष कार्यक्रम आपको और कहीं नहीं मिलेगा। इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम पूरा आखिरी तक देखना, बिल्कुल भी ज्योतिष कार्यक्रम को मिस मत करना, वरना आपकी जिंदगी की सूरज डूब जाएगी। मेरा भविष्यवाणी और ब्रह्मा का लिखा कोई गलत साबित नहीं कर सकता है। ब्रह्मा ने जो लिखा है उसे कोई मिटा नहीं सकता है, और मेरा भविष्यवाणी कोई गलत साबित नहीं कर सकता है। अगर कोई है जो ब्रह्मा का लिखा गलत साबित कर सके तथा मेरा भविष्यवाणी गलत प्रूफ करके दिखा दे, तो मैं जीवन भर उसका गुलामी करूंगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। ज्योतिष कार्यक्रम बड़ा ही खास है और खास आपके लिए इस ज्योतिष कार्यक्रम का निर्माण किया गया है। इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को मिस मत करना, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। ऐसा भविष्यवाणी आज तक किसी ने नहीं की होगी, जो भविष्यवाणी आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में करने वाले हैं। कसम गंगा मां की, अगर यह भविष्यवाणी गलत हुई तो इक्यावन लाख का इनाम दूंगा। आपको बता दें, यह एक देवी आपसे प्रसन्न हो चुकी है। यह देवी अब आपको करोड़पति बना देगी, लेकिन आपको यह एक गलती नहीं करना है। आपको बता दें, आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा बवाल मचने वाला है, क्योंकि आपके हाथों जाने अनजाने में बहुत बड़ा पाप हो गया है। जी हां, जाने अनजाने में आपसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। आपको बता दें, आपके जीवन में जो भी दुख तकलीफ हो रहा है, आपको जो भी परेशानी हो रहा है, आपको जो कष्ट हो रहा है, इन सभी परेशानियों का एक ही कारण है कि आपसे जाने अनजाने में यह एक पाप हो गया है। इसलिए आपको बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, आपको कष्ट झेलना पड़ रहा है। लेकिन अब आपको ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन सभी समस्याओं का समाधान इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको देने वाले हैं।
जैसे कि मैं देख पा रहा हूं, कई बार आपके ऊपर इस नाम का व्यक्ति ने जानलेवा हमला किया है, परंतु आपका कुछ नहीं बिगड़ा, क्योंकि यह एक देवी हमेशा आपके साथ रहती है। यह एक देवी हमेशा आपके आसपास रहती है, इसीलिए आपका दुश्मन ने आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाया है। कोशिश तो बहुत किया है, आपका दुश्मन ने कई बार आपको जान से करने का प्लानिंग कर चुका है, लेकिन हर बार इस देवी ने आपको बचा लिया है। इस देवी की कृपा से आपको एक छोटा सा खरोच भी नहीं आया है। इस देवी ने आपको कई बार मौत के मुंह से बाहर निकाला है, इसलिए आप सही सलामत हैं। आपको बता दें, आपके घर में सिर्फ और सिर्फ इस देवी की कृपा से थोड़ी सी खुशियां बची हैं, इसलिए इस देवी को कभी नाराज मत करना, वरना आपके घर में जो भी थोड़ी सी खुशियां बची हैं वह भी खुशियां भी छिन्न भिन्न हो जाएंगी। ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक जरूर कर दें। और जो भी महादेव जी का सच्चे भक्त इस ज्योतिष कार्यक्रम को देख रहे हैं, उनसे मेरा हाथ जोड़कर निवेदन है, बिना संकोच किए वे सभी लोग नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से 5 बार हर हर महादेव, जय बाबा भोलेनाथ, जय मां पार्वती, जय मां गंगा जरूर लिखें। महादेव जी का कृपा दृष्टि आपके ऊपर बना रहेगा और आपका झोली पैसों से भर देगा। आपके घर में हजारों करोड़ों की खुशियां दस्तक देगी। ऐसी कृपा महादेव जी के आशीर्वाद से आपको प्राप्त होने वाला है। आपको बता दें, बहुत सालों बाद आपके घर में यह एक देवी प्रवेश करने वाली है। आपको बता दें, यह देवी आपकी घर की खुशियां वापस कर देगी। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। जो खुशियां आपकी छीन गई हैं वह खुशियां अब आपको वापस मिलने वाला है। अब आपको पहले जैसा खुशी मिलने वाला है। जैसे कि मैं देख पा रहा हूं, आप पिछले 5 सालों से बहुत ज्यादा परेशान चल रहे हैं, लेकिन अब आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपको कल युग की सबसे बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है। एक साथ आपको 5 बड़ी और भयानक खुशखबर मिलने वाला है। यह खुशखबरी सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। ऐसा खुशखबरी आपको मिलने वाला है। अब आपकी वर्षों की तपस्या का फल मिलने वाला है। जी हां, ऐसा बड़ा चमत्कार आपके जीवन में होने वाला है। आपको बता दें, राज तिलक अब आपके माथे पर लगने वाला है। ऐसी खुशखबरी आपके घर दस्तक देगी। घर घर में आपकी चर्चा होगी, चारों तरफ आपका ही नाम गूंजेगा। जिधर जाएगा उधर आपका ही चर्चा होगा। अब सारे लोग आपका इज्जत करेंगे। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। जो लोग आपसे बात तक करना पसंद नहीं करते थे, वे लोग भी अब आपके कदमों के नीचे होंगे। ऐसा चमत्कार अब आपके साथ होने वाला है।
अब चारों तरफ आपका ही बोलबाला होगा। ऐसा बड़ा भयंकर बदलाव आपका जीवन में होने वाला है। अब चीते की तरह छलांग लगाएगी आपकी किस्मत। ऐसा मौका अब आपको मिलने वाला है। इस मौके को हाथ से जाने मत देना, वरना जिंदगी भर पछताओगे। आपको बता दें, खुशखबरी सुनकर लंगड़ा भी नाचने लगेगा। मैंने आपको कहा था ना कि आपका किस्मत में सुख लिखा है। अब आप अपने आंखों से देख लो, आपके लिए स्वर्ग का दरवाजा खुल चुका है। अब खुशियों का पटाखा फोड़ने के लिए तैयार हो जाओ। एक सा दस बड़ी भयानक खुशखबरी मिलेगा। अगर यह भविष्यवाणी गलत हुई तो मैं जिंदगी भर आपका गुलामी करूंगा। बेटा ब्रह्मा ने लिख दिया, आपका किस्मत अब मिलेगा दस बड़ी खुशखबरी। दुनिया का कोई भी ताकत अब आपको हरा नहीं सकता है। सारी दुनिया अब आपका ही चर्चा करेंगे। यह बात लिखकर रख लो, दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ है जो अब आपसे कोई जीत सकेगा। अब जीत की माला आप पहनो, यह बात गांठ बांध के रख लो। पिछले पांच सालों से जितना ज्यादा आप दुख और कष्ट सहे हैं, उससे हजार गुना ज्यादा अब आपको सुख मिलने वाला है। अब आप असली सुखों का आनंद उठाएंगे। भगवान के घर देर होता है परंतु अंधेर नहीं। ऐसे में जिस व्यक्ति के पास सब्र होता है उसे भगवान बहुत कुछ देते हैं, भले ही देर से देते हैं, लेकिन जब भी देते हैं छप्पर फाड़ के देते हैं और उसे मालामाल कर देते हैं। और ऐसा ही अब आपके साथ होने वाला है। अब आपको सब्र का फल मिलने वाला है और आपका किस्मत चमकने वाला है। अगले सात जन्मों तक भूल नहीं पाओगे, ऐसा बड़ा खुशखबरी आपको मिलने वाला है। आखिर वही हुआ जिसका उम्मीद नहीं था। आपका छुपा दुश्मन का नाम सामने आने वाला है। बागेश्वर बाबा के परिचय में आपका तीन गद्दारों का नाम आया है। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपका जीवन में तीन बड़ा गद्दार है जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहा है। जब बागेश्वर बाबा ने आपका पचा देखा तो बागेश्वर बाबा खुद हैरान रह गए, क्योंकि यह तीनों गद्दार कोई और नहीं बल्कि आपका अपना ही है, जिसे आप अच्छे तरीके से जानते हैं। यह तीनों लोग दिखावा ऐसे करता है जैसे आपके लिए यह तीनों लोग जान भी देने के लिए तैयार हैं, लेकिन असल में ये तीनों लोग आपका जान लेना चाहता है। आपको ये तीनों लोग जान से मारना चाहता है और आपका प्रॉपर्टी पर कब्जा करना चाहता है। आपको बता दें, इन तीनों लोगों का नाम सुनकर आपको भयंकर झटका लगने वाला है। नाम सुनकर आपका होश उड़ जाए, इसीलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम अकेले में मत देखना। आपको बता दें, जब आप इन तीनों लोगों का नाम सुनेंगे तो आपका पैरों तले जमीन खिसक जाएगा। आपको बता दें, यह तीनों लोग मिलकर आपको और आपका पूरा परिवार को बर्बाद कर रहा है। इन तीनों लोगों की वजह से आप अपना जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। जिस दिन आप इन तीन लोगों से रिश्ता नाता तोड़ देंगे, उसी दिन से आप दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करने लग जाएंगे। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। आपको बता दें, पिछले दस सालों में जो नहीं हुआ वह अब होने वाला है।
आपका दुश्मन ने अच्छे से तैयारी कर लिया है आपका पूरे परिवार को बर्बाद करने के लिए। अगर आप अपना परिवार को सही सलामत देखना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं आपके परिवार के साथ कोई अनहोनी ना हो, तो लड़ाई लड़ने के लिए मैदान में उतर जाओ, वरना आपके साथ साथ आपका पूरा परिवार रोड पर आ जाएगा। आपको बता दें, अगले छह से दस घंटे के अंदर यह व्यक्ति आपके ऊपर जानलेवा हमला करने वाले हैं। यह व्यक्ति आपके ऊपर बहुत बड़ा तीर चलाएंगे, इसलिए आपको इन दुश्मनों से बचकर रहना होगा। इन दुश्मनों से आपको सावधान रहना होगा, नहीं तो आपका जीना हराम हो जाएगा। तो आखिर आपका छुपा गद्दार कौन है? कौन है यह तीन लोग जो आपके जान के पीछे पड़े हैं और कैसे इन लोगों से आपको बचकर रहना है, इन सभी के बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से हर हर महादेव, जय बाबा भोलेनाथ अवश्य लिखें। बाबा भोलेनाथ का विशेष कृपा आपके एवं आपके पूरे परिवार के ऊपर हमेशा बना रहेगा। इन तीन दुश्मनों से आपको बचकर रहना होगा, नहीं तो आने वाले आठ से दस घंटे के अंदर आपका जीवन बर्बाद करके रख देगा। आपका जीवन नर्क के समान हो जाएगा। आपका जीवन गली के कुत्ते जैसा हो जाएगा। आपको बता दें, पिछले दस सालों से यह तीनों लोग मिलकर आपके ऊपर जादू टोना कर रहा है। यह तीनों लोग मिलकर आपके ऊपर जानलेवा हमला कर रहा है। साथ ही भरे समाज में यह तीनों लोग आपका मजाक उड़ा रहा है, आपको बदनाम कर रहा है। यह तीनों लोग आपका ही नमक खाकर आपके साथ ही नमक कर रहा है, क्योंकि आपका धन दौलत को हड़पना चाहता है। इसलिए आपका घर परिवार को मिट्टी में मिलाने का प्लान कर रहा है। आपका पूरे परिवार को मिट्टी में मिलाकर रख देगा। अगर समय रहते इन लोगों से रिश्ता नाता नहीं तोड़ेंगे तो जिंदगी भर खून का आंसू रोना पड़ेगा। समय बहुत कम है और घटना आपके साथ बहुत बड़ा होने वाला है, इसलिए मैं आपको एक ही बात कहना चाहूंगा, जितना जल्दी आप आप इन तीन लोगों से सतर्क हो जाएंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। आपको बता दें, जब बागेश्वर बाबा ने आपका नाम का पर्चा निकाला, उसे देखकर बागेश्वर बाबा खुद रो पड़े और बागेश्वर बाबा ने तुरंत बालाजी महाराज से यह अर्ज लगाया कि ऐसा किसी के साथ ना हो जैसे आपके साथ होने जा रहा है। ऐसा किसी भी व्यक्ति का दुश्मन ना बने जैसा दुश्मन आपका बना है। किसी के साथ कोई अनर्थ ना हो। तुरंत बागेश्वर बाबा ने बालाजी महाराज से यह अर्जी लगाई है। तो आप इस बात से समझ सकते हैं कि आपका यह तीनों दुश्मन कितना बड़ा गद्दार है। यह लोग एक दो साल से नहीं बल्कि पूरे दस साल से आपके पीछे पड़ा हुआ है। आपको बर्बाद करने के लिए दिन रात प्लानिंग करता रहता है, दिन रात आपको बर्बाद करने के बारे में सोचते रहता है। तो यह तीनों लोग कौन हैं और क्यों आपके जान के पीछे पड़े हैं, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं, इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा आखिरी तक देखना, ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी मिस मत करना। आपका छुपा दुश्मन का नाम आर, पी और टी अक्षर से शुरू होता है। यही तीनों लोग हैं जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। यही तीनों लोग लोग में से एक ऐसा भी व्यक्ति है जो आपको मारकर मिट्टी में मिला देना चाहता है। इसलिए इन लोगों से जितना जल्दी हो सके दूरी बना ले, इन लोगों से रिश्ता नाता तोड़ दें, नहीं तो आपका पूरा जीवन नरक हो जाएगा, आपका पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा। फिर मुझे मत कहना कि यह हमारे साथ क्या हो गया, आखिर अब इस घटना से कैसे बचा जाए, क्योंकि यही वह समय है जिससे आप आने वाले घटनाओं से बच सकते हैं। इस समय अवधि में अगर आप अपने दुश्मन से रिश्ता रहता तोड़ देंगे तो आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर पाएगा, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। जी हां दोस्तों, फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।